आज हम आपको एक ऐसी योजना के बारे में बताने जा रहे हैं जो कि बच्चियों के बेहतर और सुरक्षित भविष्य के लिए सरकार द्वारा चलाई जा रही है। इस योजना का नाम है भाग्य लक्ष्मी योजना। इस योजना से न सिर्फ लिंगानुपात सुधरेगा बल्कि गरीब परिवारों में जन्मी लड़कियों को पढ़ाई के लिए आर्थिक सहायता भी उपलब्ध हो सकेगी। आइए जानते हैं इस योजना के बारे में पूरी जानकारी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे सब लोगों तक ये वीडियो पहुंच जाए और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। आपको बता दें कि भाग्य लक्ष्मी योजना के अंतर्गत उत्तर प्रदेश में बेटी के जन्म पर राज्य सरकार उस परिवार को पचास हजार रुपये का बॉन्ड देती है। मतलब ये योजना सिर्फ उत्तर प्रदेश के लोगों के लिए है। जब बेटी की उम्र इक्कीस साल होने पर दो लाख रुपए बच्ची के माता-पिता को दिए जाते हैं। इसके अलावा बेटी की पढ़ाई के लिए भी सरकार मदद देती है। कक्षा छः में आने पर बेटी के खाते में तीन हजार रुपये, कक्षा आठ में पाँच हजार रुपये, कक्षा दस में आने पर सात हजार रुपये, कक्षा बारहवीं में आने पर आठ हजार रुपये दिए जाते हैं। हालांकि इस योजना में लाभ उन्हीं परिवारों को मिलता है जो गरीबी रेखा के नीचे यानी कि बीपीएल के नीचे अपना जीवन यापन कर रहे हैं। भाग्य लक्ष्मी योजना का लाभ लेने के लिए कुछ शर्तें हैं कि योजना का लाभ केवल उत्तर प्रदेश के निवासियों को मिलेगा। योजना का लाभ उन्हीं को मिलेगा जिन परिवार की आय दो लाख रुपए से सालाना ज़्यादा नहीं है। केवल बीपीएल परिवार भी इस योजना में शामिल हो सकते हैं। इस योजना का लाभ सरकारी कर्मचारियों को नहीं मिलेगा। बेटी के जन्म के एक महीने के अंदर आंगनवाड़ी में रजिस्ट्रेशन कराना जरूरी है। लड़की की शिक्षा किसी सरकारी स्कूल में होगी, प्राइवेट स्कूल में पढ़ने वालों को लाभ नहीं मिलेगा। लड़की की शादी 18 वर्ष की उम्र से पहले करने पर योजना का लाभ नहीं मिलेगा। ये योजना साल 2006 के बाद जन्मी बेटियों के लिए है। इस योजना के लिए कुछ ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं, जैसे कि बच्ची का जन्म प्रमाण पत्र, माता पिता का आधार कार्ड, आय प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, पासपोर्ट साइज की फोटो, बैंक अकाउंट पासबुक और मोबाइल नंबर। इसके लिए आपको महिला एवं बाल विकास विभाग यानी कि उत्तर प्रदेश की ऑफिशियल वेबसाइट Mahila Kalyan dot U P dot N I C dot in पर जाना है। वहाँ से आपको एक फॉर्म मिलेगा। ये फॉर्म आप आंगनवाड़ी से भी ले सकते हैं। इस फॉर्म को आपको फिल करना होगा, सारे डॉक्यूमेंट्स उसमें लगाना होगा और नज़दीकी आंगनवाड़ी केंद्र या फिर नज़दीकी महिला कल्याण विभाग के कार्यालय में आपको जमा करना होगा। दोस्तों, ये था हमारा आज का वीडियो। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ ज़रूर शेयर करें, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।